प्यारे बच्चों को नमस्कार है अरुणेश कुमार का। जी हां, Kanhaiya Lal Mishra Prabhakar साहित्यिक हिंदी हो चाहे सामान्य हिंदी के आप विद्यार्थी हो, सभी के लिए है क्लास 12 में Kanhaiya Lal Mishra Prabhakar का, जिन्होंने आपकी किताब में रॉबर्ट नर्सिंग होम लिखा है। जी हां, Robert nursing home Kanhaiya Lal Mishra Prabhakar द्वारा लिखा गया एक रिपोर्ताज विधा की रचना है जो आपको पढ़ना है क्लास 12 में, और खासा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर मदर मार्गरेट, मदर टेरेसा और सिस्टर क्रिस्टहेल्ड आदि के बारे में लिखा गया है। एक रिपोर्ताज है ये, ध्यान रखना दोनों लोगों के। हां, जो बच्चे साहित्यिक हिंदी के जुड़े हैं, भाग्य और पुरुषार्थ जैनेन्द्र कुमार का साहित्यिक परिचय पढ़ा दिया हमने, प्लेलिस्ट में ऑलरेडी ऐड है। अब आप कहेंगे सर प्लेलिस्ट कहां मिलेगी? चैनल पर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपने भाग्य और पुरुषार्थ चैप्टर नहीं पढ़ा है या फिर गद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर नहीं पढ़ा तो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, अभी आप जाके पढ़ सकते हैं अगर आप साहित्यिक हिंदी के हैं, क्योंकि वो, वो अलग चैप्टर है जो साहित्यिक हिंदी वालों को पढ़ना है। इसी के साथ हमारे साथ रतन चौबे जी हैं, पलक जी हैं, याशिश जी हैं, याश यशी सैनी जी हैं, उपासना, मोहम्मद आसिम गुड इवनिंग, और पवन कुमार जी हैं, फिल्मों का भंडार जी हैं, और आशीष एमजेपी अर्थात मिर्जापुर से हैं, संजीव गोस्वामी जी हैं, और अरुण निषाद जी हैं, लवकुश जी हैं, पीके कश्यप हैं, और अंकित जी हैं, अवधेश गुप्ता जी हैं, पवन कुमार जी हैं। हाँ, इन दिस ईयर, ठीक है, धन्यवाद है आप जुड़े हमारे साथ। अमन रॉय हैं, AB Ratan Chaudhary, Nidhi Pandey, speak out, Saurabh ji हैं, अवधेश गुप्ता हैं, टीवी टू ब्लॉगर हैं, और अनुराग मौर्य जी हैं, प्रिंस केशरवानी जी हैं, इमरान खान जी हैं, बहुत सारे लोग जी हैं, कुलदीप राव जी हैं, बहुत अच्छे अच्छे लोग, आफ्ताब आलम जी, सभी का स्वागत है। एक बार शेयर कर दीजिए क्योंकि ये जो आपका साहित्यिक परिचय है बहुत इंपॉर्टेंट है, और आ गया सर तो 5 अंक पक्के होने वाले हैं 2025 के एग्जाम अगर आप दे रहे हैं। वैसे तो मैं दो बार पढ़ा चुका हूं इसको, लेकिन मैं हमेशा नयो नयो लागत ज्यो ज्यो निहारिए, ध्यान रखना आप, नयो नयो लागत ज्यो ज्यो निहारिए। मैं जब भी पढ़ाता हूं एक नई अपडेट के साथ, एक नए लेटेस्ट पैटर्न पर, लेटेस्ट डिजाइन के साथ पढ़ाता हूं, लेटेस्ट चीजें सारी अपडेट करके पढ़ाता हूं। तो खामोश होके देखिएगा। अब मैं कमेंट आपकी लास्ट में पढ़ूंगा। सभी को एक बार फिर से गुड इवनिंग है, शुभ संध्या है। शाम को आठ बजे हमारी क्लासेस हमेशा चलती हैं, आठ और साढ़े आठ के बीच में चल ही जाती हैं, तो आप वेट मत करिएगा नोटिफिकेशन का। आठ और साढ़े आठ के बीच में देख लीजिए, चैनल पर कुछ लगा हुआ है तो चलेगा क्लास, नहीं लगा हुआ है तो भी चल सकता है, ऐसा नहीं है। लेकिन हमेशा आप हमारे साथ बने रहिए। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, अबाउट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में सब कुछ दे रखा है। रही बात इसकी पीडीएफ की, तो पीडीएफ हालांकि मैं एंड स्क्रीन पर लास्ट में दे देता हूं, लेकिन ये वीडियो के एक दिन बाद आता है। ऐसे डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक रहती है। संक्षिप्त परिचय, जिस तरह हमने यहां पर आपको एक एक वर्ड नाप तोल के दिया है इसको, इसी तरह नाप तोल के आप बोर्ड में लिख दीजिएगा, बिना किसी सोच विचार के, बिना किसी झंझट के। ठीक है, अनुराग मौर्य। यहां पर संक्षिप्त परिचय, इसी को हम कहते हैं फ्लो चार्ट। चूंकि बोर्ड ने खुद अपने एक सजेशन में कहा था कि फ्लो चार्ट बनाएं, हमें क्या करना है, हमें इस तरह अपनी कॉपी लिखना है हमेशा कि एक एग्जामिनर को चेक करते समय बड़ी सरलता हो, बड़ी तारतम्यता उसको दिखे, तो हमें इस तरह अपनी कॉपी लिखना है। इसीलिए हमें शॉर्टकट अपनाना पड़ता है, संक्षिप्त परिचय देना पड़ता है। वैसे आपको यह अस्सी शब्दों में लिखना होता है, लेकिन अस्सी शब्दों में अपनी बात पूरी कहना संभव नहीं है किसी भी साहित्यिक परिचय में, किसी भी लेखक से। तो इनका डाल देंगे जन्म, जन्म उनतीस मई उन्नीस सौ छह ईस्वी। अगर आपको उनतीस मई याद नहीं है तो आप इसे मत याद रखिएगा, लेकिन उन्नीस सौ छह गलत न होने पाए। जैसा मैंने लिखा कि एक एक वर्ड आपके दिमाग में ठूसूंगा तो समझो उनतीस मई उन्नीस सौ छह, एक नौ जीरो छह, वन नाइन जीरो सिक्स, उन्नीस सौ छह। जन्म स्थान देवबंद सहारनपुर, देवबंद सहारनपुर। पिता पंडित रामदत्त मिश्र, कन्हैयालाल मिश्र हैं तो रामदत्त मिश्र याद रखना। संपादन, संपादन क्या होता है, एडिटर होते हैं, ठीक है, उसी को संपादक कहते हैं। जैसे कोई किताब बनी, उसमें त्रुटियों, दोषों, विश्लेषण करना, विवरणों को जांचना, पूरी किताब को कंप्लीट देखना, कहीं त्रुटि तो नहीं है, तो वो होते हैं एडिटर। तो ये है संपादन। इन्होंने ज्ञानोदय पत्र का किया और नया जीवन और विकास पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया। तीन याद रखना, ज्ञानोदय, नया जीवन और विकास संपादन कार्य। भाषा इनकी तत्सम प्रधान, शुद्ध और साहित्यिक खड़ी बोली है, हमेशा याद रखना। शैली भावात्मक, वर्णनात्मक और नाटकीय शैली है। प्रमुख रचनाएं आकाश के तारे, धरती के फूल और माटी हो गई सोना, जिंदगी मुस्कुराई, इस तरह दो तीन रचनाएं। और मृत्यु हमेशा एक मई उन्नीस सौ पंचानवे में याद रखना, उन्नीस सौ नाइन्टी फाइव, उन्नीस सौ पंचानवे में मृत्यु, उन्नीस सौ छह में जन्म, यानी कि नवासी वर्ष जीवन रहा इनका। अब डालेंगे हेडिंग साहित्यिक परिचय। ध्यान रखना हमेशा सन लिखते समय पिता का नाम, माता का नाम, गांव का नाम लिखते समय हमेशा ब्लैक पेन का प्रयोग करना है, एक अलग दिखे वो, ठीक है। Kanhaiya Lal Mishra Prabhakar का जन्म 29 मई सन 1906 ईस्वी में देवबंद सहारनपुर में एक साधारण ब्राह्मण परिवार में हुआ था। कब हुआ था? 1906 में हुआ था। कहां हुआ था? देवबंद सहारनपुर में हुआ था। पिता का नाम क्या था? पंडित रामदत्त मिश्र था। ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था। प्रारंभिक शिक्षा जैसा कि पहले घर पर ही हुआ करती थी और बहुत अच्छे से किसी की भी शिक्षा स्कूल में नहीं हो पाती थी, तो बहुत सारे लेखन लेखकों ने स्वाध्याय से अध्ययन किया, तो इनकी प्रारंभिक शिक्षा ठीक प्रकार से नहीं हो पाई, तो इन्होंने खुर्जा के एक संस्कृत पाठशाला में शिक्षा प्राप्त की। पहले क्या होता था, आसपास की कोई पाठशाला में ही शिक्षा प्राप्त कर लिया करते थे अपने लेखक और विचारक। फिर भी भाई साहब उस समय का पांचवी पास आदमी और इस समय का एमए पास आदमी, मुझे तो नहीं लगता वो मुकाबला कर पाएगा। बहुत टैलेंटेड लोग हुआ करते थे। तो इन्होंने खुर्जा संस्कृत पाठशाला में शिक्षा प्राप्त की, आसपास ही उनके खुर्जा था। राष्ट्रीय नेता एक थे आसफ अली, क्या आसिफ अली कह सकते, आसफ अली एक राष्ट्रीय नेता थे, उनका भाषण इन्होंने सुना। पहले क्या होता था कि गांधी जी के भाषण सुन के राष्ट्रीय आंदोलन में लोग कूद पड़े। क्यों? कविता सुनकर रामनरेश त्रिपाठी, सुभद्रा कुमारी चौहान, है ना, तमाम ऐसे लोग थे, माखनलाल चतुर्वेदी, सब मोटिवेशन का काम उस समय कर रहे थे, रामधारी सिंह दिनकर, क्योंकि स्वतंत्रता लानी थी अपने को, तो मोटिवेशन का सभी काम कर रहे थे। <clears throat> ठीक है, तो सब मोटिवेशन का काम करते थे। जो भी भाषण देता था उसके साथ लोग चलते। तो भाषण में क्या होता था, एक मोटिवेशन होता था, देश में आजादी लागे लाने का मोटिवेशन होता था। तो प्रारंभिक शिक्षा ठीक प्रकार से नहीं, कितनी बातें आपने समझी। Kanhaiya Lal Mishra Prabhakar का जन्म 29 मई 1906 ईस्वी को हुआ, देवबंद सहारनपुर में हुआ, एक साधारण ब्राह्मण परिवार में हुआ था। पिता पिता का नाम रामदत्त मिश्र था। प्रारंभिक शिक्षा ठीक प्रकार से नहीं हो पाई थी और खुर्जा के संस्कृत विद्यालय में ही इनकी शिक्षा पाठशाला में ही हुई। फिर क्या हुआ, राष्ट्रीय नेता आसफ अली का भाषण सुना, उनसे प्रभावित हुए और स्वतंत्रता आंदोलन में कूद पड़े। फिर देखिए, तो कई बार क्या हुआ, इनको जेल यात्राएं भी करनी पड़ी। भाई साहब जब स्वतंत्रता आंदोलन में कूदेंगे तो जेल यात्राएं करनी पड़ेंगी, तो जेल यात्राएं भी करनी पड़ी। स्वतंत्रता के पश्चात पत्रकारिता में लग गए। भाई स्वतंत्रता लाने में सहयोग दिया, फिर इसके बाद स्वतंत्रता जब आ गई तो पत्रकारिता में लग गए एवं साहित्य की सेवा करते हुए सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में काल ने हमारे हमारे हाथों से इन्हें छीन लिया, यानी कि पंचतत्व में ये लीन हो गए।
अब प्रभाकर जी ने बहुत सारी पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया, बहुत सारी रचनाएं की। तो उल्लेखनीय कार्य क्या है? प्रभाकर जी रिपोर्ताज लेखन, निबंध लेखन और संस्मरण लेखन के लिए बड़ा प्रसिद्ध हैं। क्या क्या? तीन चीजें, निबंध लेखन, रिपोर्ताज लेखन और संस्मरण लेखन। इन तीन के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं कौन? कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। क्या क्या? रिपोर्ताज लेखन, निबंध लेखन और संस्मरण लेखन में सिद्ध हस्त थे, यानी बहुत ही बड़े थे इसमें। ठीक है, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी ने नया जीवन, विकास नामक दो प्रसिद्ध समाचार पत्रों का संपादन किया। महके आंगन चहके द्वार उनकी एक महत्वपूर्ण कृति है। प्रभाकर जी के कुल नौ ग्रंथ अब तक प्रकाशित हुए हैं। इतनी बात लिख के साहित्यिक परिचय का हम समापन कर देंगे। ठीक है, संस्मरण लेखन में, निबंध लेखन में और रिपोर्ताज लेखन में क्या थे? सिद्धहस्त थे। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी ने दो समाचार पत्रों का बखूबी संपादन किया है। एक था नया जीवन और दूसरा क्या था? <clears throat> विकास। नया जीवन और विकास। महके आंगन चहके द्वार इनकी एक बहुत महत्वपूर्ण कृति है। कुल अब तक नौ ग्रंथ इनके प्रकाशित हुए हैं। यहीं से आप इनको विराम देंगे, इतनी बात समझ में आई होगी। ठीक है, पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक से मिलेगी, मैं अपडेट कर दूंगा पढ़ाने के तुरंत बाद। तो कृतियां इनकी देखिएगा, डालिएगा हेडिंग कृतियां। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी की प्रमुख कृतियां इस प्रकार हैं। सबसे पहले आप एक भी इनकी कृति नहीं छोड़नी है, एक भी, सारी रचनाएं याद करना है, क्योंकि हमें गद्य पद्य साहित्य के विकास में बहुत ज्यादा ये काम आती हैं। वैसे तो अगर आपको साहित्यिक परिचय लिखते समय कुछ ही कृतियां याद आती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहां से 50% ही याद रहती हैं तो आप 50% लिख दीजिए, ज्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको इन कृतियों में से सारी की सारी याद हैं तो आप सारी की सारी लिख सकते हैं, खासकर साहित्यिक परिचय लिखने वाले साहित्यिक हिंदी के विद्यार्थी। सामान्य हिंदी के विद्यार्थियों दोनों लोगों के लिए सेम ही रहेगा, लेकिन अगर कुछ रचनाएं आपको भूल जाती हैं तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन यहां पर मैं आपको समझाना चाहता हूं कि सारी रचनाएं आप याद करिए, क्योंकि ये सारी रचनाएं आपके गद्य साहित्य के विकास और काव्य साहित्य के विकास में काम आती हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों में। ठीक है, तो रेखा चित्र नई पीढ़ी के विधाएं पूछी जाती हैं। रेखा चित्र विधा की रचनाएं क्या हैं? नई पीढ़ी के विचार, जिंदगी मुस्कराई, माटी हो गई सोना, भूले बिसरे चेहरे। अगर भूले बिसरे चित्र कह दे तो भगवती चरण वर्मा की उपन्यास है, लेकिन भूले बिसरे चेहरे कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की क्या है? क्या है? रेखा चित्र है। तो भूले बिसरे चेहरे से याद रखना रेखा चित्र, नई पीढ़ी के विचार, जिंदगी मुस्कराई, माटी हो गई सोना। अब यहां से एक ट्रिक बना लीजिए, ठीक है, ऐसे भूली बिसरी माटी सोना हो गई, फिर जिंदगी मुस्काई तो नई पीढ़ी के विचारों ने जन्म लिया। ऐसे याद रखना, भूली माटी सोना हुई जिंदगी मुस्कुराने लगी। जब भूली माटी सोना हुई तो जिंदगी मुस्कुराने लगी, तो नई पीढ़ी में नए विचारों का जन्म हुआ। ऐसे याद रखना, नई पीढ़ी के नए विचार, जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, भूले बिसरे चेहरे, रेखा चित्र, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। लघुकथा आकाश के तारे धरती के फूल, ये दो लघु कथाएं इनकी प्रकाशित हुई। आकाश के तारे धरती के फूल, दो लघु कथाएं इनकी प्रकाशित हुई। ठीक है। दीप जले शंख बजे पूछा गया है, संस्मरण विधा की रचना है। दीप जले शंख बजे संस्मरण है, दीप जले शंख बजे संस्मरण है, भूले बिसरे चेहरे एक रेखा चित्र है। दीप जले शंख बजे संस्मरण है, भूले बिसरे चेहरे एक रेखा चित्र है। नई पीढ़ी के विचार जिंदगी मुस्काई, रेखा चित्र रेखा चित्र रेखा चित्र भाई। माटी हो गई सोना ये रेखा चित्र है, जिंदगी मुस्काई ये रेखा चित्र है। आकाश के तारे व धरती के फूल, लघु कथा है इनको मत जाना भूल। आकाश के तारे व धरती के फूल, लघु कथा है इनको भी मत जाना भूल। ठीक। दीप जले शंख बजे संस्मरण है, भूल गए आप तो नंबर का मरण है। ठीक है। अब ललित निबंध देखिए भाई साहब। क्षण बोले कण मुस्काए और बाजे पायलिया के घुंघरू, बाजे पायलिया के घुंघरू तो क्षण बोले कण भी मुस्काए, बाजे पायलिया के घुंघरू कण बोले क्षण भी मुस्काए। हैं ये ललित निबंध आपको भी ये सारी चीजें याद आए, क्षण बोले कण मुस्काए, बाजे पायलिया के घुंघरू। ये ललित निबंध हैं आप मत भूल जाएं। तो ललित निबंध कौन कौन से हैं? दो हैं, क्षण बोले कण मुस्काए, बाजे पायलिया के घुंघरू। संपादन मैंने पहले ही बता दिया, नया जीवन विकास नामक दो समाचार पत्रों का संपादन किया। और महके आंगन चहके द्वार, महके आंगन चहके द्वार, महके आंगन चहके द्वार, महके आंगन चहके द्वार, एक विशिष्ट रचना इनकी है, महके आंगन चहके द्वार। तो इतनी बात आपको समझ में आई।
है ना। बड़े शायर वायर हैं भैया, क्या बात है, बहुत सारे शायर हमारे कमेंट बॉक्स में आए हैं, शायरी वायरी लिख रहे हैं, है ना। अरुण निषाद, मोहिनी यादव, यशी सैनी, हम्म, क्या बात है, बहुत बड़े, बहुत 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 कितना बढ़िया शायरी वायरी बहुत आता है लोगों को, है ना। हम्म, रितिका विश्वकर्मा, इतना समझ में आ गया भाई साहब, बस समझ में आ गया है तो बस इतना ही इनका साहित्यिक परिचय है, कोई लंबा प्रोसेस नहीं है, कोई रट्टा मारने की चीज नहीं है, बहुत बड़ा लिखने की आवश्यकता नहीं है। ये थोड़ा रचनाएं ध्यान रखना और बस इतना याद कर लीजिए। और ये संक्षिप्त परिचय, इतने में अस्सी शब्द तो होंगे ही होंगे यार, इतना भी देखो कितना बहुत कम हमने शॉर्ट कर दिया है इसको, तो याद कर लीजिए और बहुत अच्छे से एक बार और देख लीजिए, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो काम हो जाएगा, ठीक है। मोनिका यादव, आकाश सिंह, प्रियांशी, लगातार जुड़े रहिए हमारे साथ। अब तो लगातार क्लास चलेंगी। इस, इस समय मैं थोड़ा सा बिजी था तो अब वो व्यस्तता खत्म हो गई है, अब केवल और केवल क्लास पर ही फोकस होगा, है ना। बाकी वही होता है कि जब शादी पार्टी होती है, एक दो दिन की छुट्टी बीच में एक सप्ताह में लेनी ही पड़ती है, है ना। तो चलिए, निःशुल्क क्लासेज हैं, लगातार बने रहिए हमारे साथ। Gyansindhu coaching classes को इस बार आपकी आवश्यकता है और आपको हमारी आवश्यकता है, दोनों मिलकर करेंगे। क्या करेंगे? नाम रोशन करेंगे यार। आप भी करिए, हम भी करेंगे। हमारी वजह से आपका नाम रोशन हो जाए और आपकी वजह से हमारा हो जाए, बस इसमें दोनों का लाभ है ना, दोहरा लाभ है ना, एक तीर से दो निशाने हो जाएंगे, अपना भी काम और आपका भी काम। यहां पर स्वार्थ छिपा है दोनों का, दोनों ओर प्रेम पलता है, दोनों ओर प्रेम पलता है, सखी पतंग भी जलता है, हा दीपक भी जलता है, दोनों ओर प्रेम पलता है। दोनों ओर प्रेम पलना चाहिए, है ना। हाँ, गद्य साहित्य का विकास भी इसी महीने में हो जाएगा, आप परेशान ना हो, ठीक है। अच्छा, गांव की बात बोले, गांव कौन सा है, तो गांव अभी इधर गांव बता भी दें तो क्या आपको पता चलेगा। बस आप ये सोचिए सीतापुर जिले में रहते हैं, और अगर आप सीतापुर जिले के हैं तो बाद में आप व्हाट्सएप पे कहिएगा, बता देंगे सब डिटेल कहाँ पे है, क्या है, मिलना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आइए, ठीक है। काहे में कौन सा छंद है?
ठीक है। मोहम्मद असीम जी, इंशाअल्लाह आप भी बहुत खूबसूरत अंक लेके आएंगे, परेशान न हो, कोई दिक्कत नहीं है। जीवन परिचय पूछ दे तो ये लिख दो, साहित्यिक परिचय पूछ दे तो ये लिख दो, एक ही चीज है। देखो यहां पर जीवन परिचय भी आधा है, आधा साहित्यिक परिचय है, दोनों मिक्स हमने कर दिया है। अगर जीवन परिचय पूछ देगा तो इसी को साहित्यिक परिचय हेडिंग हटा के आप जीवन परिचय लिख देंगे, ठीक है। साहित्यिक परिचय जीव हटा देना, जीवन परिचय लिख देना, तो यही जीवन परिचय है और यही साहित्यिक परिचय है। जो पूछेगा वो आप लिख देना, कोई दिक्कत नहीं, दोनों चलेगा, टू इन वन, ठीक है। हाँ संजय पांडे जी, लेट आप नहीं, दोबारा देख लीजिएगा। हम्म, थोड़ा सा सुना देंगे गांव का माहौल क्या है, फिर हम विराम लेते हैं। कि धानी खेत सुखद उड़ती रेत सुखद, धानी खेत सुखद उड़ती रेत सुखद, सुख मिलता है निमिया की छांव में, आओ थोड़ी देर बैठो मेरे गांव में, आओ थोड़ी देर बैठो मेरे गांव में। बहुत बहुत शुक्रिया।